हेलो एंड नमस्ते friends, welcome to POOJA.AGARWALS KITCHEN। Friends, घर पे मेहमान आने वाले हैं और बिरयानी बनानी है, जल्दी बनाना है, बहुत परफेक्ट टेस्ट का बनाना है। तो हम क्या करेंगे, आज मैं सिखाऊंगी आप लोगों को दावत बिरयानी किट से फटाफट बिरयानी बनाना। बहुत ही यमी बनेगा, परफेक्ट टेस्ट आएगा। तो देखिए, दो बिरयानी, इसमें काफ़ी फ्लेवर्स आते हैं, हैदराबादी बिरयानी के, कोलकाता और अवधी, बट मैं कोलकाता बिरयानी फ्लेवर यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। ये सबसे अच्छा लगता है मुझे, आप भी ट्राई कीजिए। तो सामान देखिए क्या क्या चाहिए। उबले हुए यहाँ पे देखिए, मैंने चावल यहाँ पे बॉईल करके रख लिया। इसके साथ एक किट मिल रहा है चावल का, एक पैकेट मिल रहा है। आप चाहे चाहे तो वो ले सकते हैं, अदरवाइज़ आपके घर पे अगर बिरयानी हो, अगर बढ़िया वाला अगर आपको वो यूज़ करना है तो आप वो भी ले सकते हैं, ठीक है। इसे बॉईल कर लिया मैंने, इसमें गरम मसाला साबुत डाल के बॉईल कर लिया। और ये देखिए, इसमें मसाले ऐसे आते हैं कोलकाता वाले किट में। एक पेस्ट आता है, बिरयानी राइस का पैकेट आता है, और एक मैनुअल आता है, और ये वाला राइस है, ठीक है। और एक गरम मसाले का पैकेट आता है छोटा सा, साबुत गरम मसाले का, ठीक है। ये वाला देखिए फ्रेंड्स, गरम मसाला है। इसे आप जब चावल बॉईल करें तो उसके साथ डाल के बॉईल कर ले, ठीक है। ये मैंने राइस ऑलरेडी बॉईल करके मसाले के साथ रख दिया है। और ये वाला एक चाट मसाला है जो हम दही का रायता जब बनाते हैं बिरयानी के साथ तो उसमें ये मिक्स करना है, ओके। ये दही का रायते का मसाला है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये सब्जियां क्या क्या चाहिए। ये उबले हुए छोटे वाले आलू है, और शिमला मिर्च है कटे हुए लंबे, और यहाँ पे बगल में मैंने रेड टोमेटो काट के रखे हैं, अनियंस, काजू और थोड़े से चेरीज, ठीक है। और फ्लेवर के लिए थोड़ा सा केसर रखा है, वो गार्निशिंग के लिए रखा है। If you want you can add, otherwise you can't, okay. तो चलिए अब कढ़ाई ले लेते हैं, फटाफट बनाते हैं। इसमें हम डालेंगे देसी घी, ठीक है। घी अच्छे से डालना है आपको, क्योंकि वेजिटेबल्स काफ़ी सारे हैं। वेजिटेबल्स आपकी मर्ज़ी है फ्रेंड्स, आप डालें या कुछ कम कर दे, या सिर्फ आलू भी डाल सकते हैं, या सिर्फ मटर भी डाल सकते हैं, एज़ you wish, ठीक है। अब ये घी गर्म हो गया है, अब हम इसमें आलू तेज़ आंच में थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। ज़रा सा इसके साथ हम नमक डालेंगे और इसे अच्छे से थोड़ा फ्राई कर लेंगे। दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे फ्रेंड्स, तेज़ आंच पे। मैंने ज़रा सा इसमें नमक डाला है, हल्का सा पिंक हो जाए।
अब इसमें हम प्याज, शिमला दोनों डाल देंगे। टमाटर हम लास्ट में डालेंगे। अभी इसमें हम प्याज और शिमला दोनों सब्ज़ी डाल देंगे। ये गया प्याज। और शिमला मिर्च। अब इसे टॉस करेंगे और हल्का सा नमक और हल्दी पाउडर हम डालेंगे। अब हम लास्ट में टमाटो भी डाल देंगे फ्रेंड्स और हल्का सा टॉस करेंगे। और काजू में मैंने थोड़ा डाला है और थोड़ा से गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा बचा लिया है। नमक और थोड़ा ज़रा सा चुटकी भर हल्दी पाउडर। इसे टॉस कीजिए और इसमें डालेंगे जो बिरयानी पेस्ट हमें मिला है, किट के साथ जो बिरयानी पेस्ट मिला है वो अभी डाल देना है। आपका मन है आप पूरा डालना चाहे, थोड़ा बचाना चाहे, जैसे आपको टेस्ट चाहिए, अच्छा सा स्ट्रॉन्ग टेस्ट चाहिए तो आप पूरी पैकेट डालिए, अदरवाइज आप आधा भी डाल सकते हैं। और इसे हल्का सा जस्ट टू मिनट्स के लिए हमें भुनना है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स, ये पेस्ट बहुत अच्छा है। मैं तो घर का राइस यूज़ करती हूँ, उसके संग ये पेस्ट वेजिटेबल्स डाल के बनाती हूँ, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा लगता है ये। अब देखिए टॉस हो गया है, सीख गए हैं, वेजिटेबल्स भी थोड़े टेंडर हो गए हैं। अब हम इसमें राइस डालेंगे। इसमें कुछ चीनी वगैरह कुछ मत डालिएगा, सब कुछ पेस्ट में है। बस चावल में थोड़ा सा आपको नमक डालना है, चावल जितना है उस हिसाब से उसकी क्वांटिटी के अकॉर्डिंगली। देखिए मैं अब राइस डाल देती हूँ। और ज़रा सा नमक डालेंगे और हल्के हाथों से आपको इसे टॉस करना है, ठीक है। लगातार चलाना नहीं है, हल्के हाथों से जस्ट नीचे से ऊपर पलटना है धीरे धीरे।
और इससे बस हम कवर करके जस्ट टू मिनट्स के लिए फ्रेंड्स पकने देंगे बिल्कुल धीमी आंच पे, ताकि इसका जो फ्लेवर है पूरे राइस के अंदर मिक्स हो जाए, फ्लेवरफुल हो जाए राइस। ठीक है, मैंने कवर करके पकाया टू मिनट्स, अब ये हो चुका, बिल्कुल गर्मा गर्म है और बिल्कुल देखिए सिक चुका। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये माटी के ऐसे हांडी में इसे सर्व किया। ये ऊपर में आलू है फ्रेंड्स, और मैंने इसमें देखिए दो तीन चेरीज़ लगा दी, थोड़ा सा काजू डाला, अब ज़रा सा ये केसर डाल रही हूँ, ऊपर अच्छे से खुशबू आए, फ्लेवरफुल हो जाए और भी, इसलिए मैं हल्का सा ये केसर डाली हूँ, केसर स्ट्रैंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो please do like my channel, please subscribe to it, give a thumbs up if you like it, share with your family and friends. Thank you so much, bye bye, tata, see you. बनाइए, खाइए, देखते रहिए।